तो हेलो Friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। Friends, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप लोग कैसे Playlist का सही यूज़ कर सकते हैं। यदि आप अभी तक Playlist का सही यूज़ करना नहीं जानते हैं या फिर आप Playlist क्रिएट करते हैं बट आप हर वीडियो में Playlist क्रिएट करते जाते हैं, जो भी वीडियो अपलोड करते हैं हर वीडियो में Playlist क्रिएट कर देते हैं, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि Playlist हर वीडियो में क्रिएट नहीं किया जाता है, ठीक है ना। तो Playlist क्यों होता है और Playlist से कैसे हम बेनिफिट पा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक और ख़ास बात मैं आपको बता दूं कि यदि आप लोग Playlist का सही यूज़ करना जान जाते हैं तो जब कोई वीडियो ए, कोई टॉपिक पर वीडियो सर्च करता है और उस टॉपिक पर आपका वीडियो बना हुआ है तो Playlist भी वीडियो की तरह सर्च में आती है और Playlist भी यूट्यूब सजेस्ट करता है दूसरों को, ठीक है ना। और यदि आपने Playlist बना लिया है तो कोई कोई व्यूअर्स ऐसा होता है जो कि आपकी Playlist वीडियोज़ को चेक करता है, तो हो सकता है कि उन वीडियोज़ को देख भी ले, तो पाँच से दस परसेंट चांस रहते हैं कि आपके व्यूज़ बढ़ सकते हैं Playlist के सही तरीके से यूज़ करने में, ठीक है ना। सो इस वीडियो में यही चीज़ बताने वाला हूँ कि आप लोगों को कैसे Playlist का सही यूज़ करना है। और आऊँगा तो चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा बटन को दबा लेना, ताकि जब मैं इस तरह की हेल्पफुल वीडियो यूट्यूब पर बनाऊँगा तो आप तक मेरे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच जाएंगी। चलिए फिर आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सो Friends, सबसे पहले तो मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल बता देता हूँ ताकि आपको बेहतर तरीके से समझ में आ सके, ठीक है ना। तो यदि आप लोग इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको केवल एक लिंक मिलेगी, लेकिन वहाँ पर दस वीडियो की लिंक है। क्या है? दस वीडियो की लिंक है। अब आप लोग बोलेंगे कि भाई ये क्या मजाक कर रहे हो, ठीक है ना। तो दोस्तों ये सही है कि देखिए, जब आप लोगों को आठ दस वीडियो की लिंक डालनी है अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो आप हर वीडियो की लिंक कॉपी करेंगे फिर आपके वीडियो पर डालेंगे, तो इससे आपका समय भी थोड़ा सा ज़्यादा लगता है और बार बार इरिटेशन भी होती है कि यार हमें बार बार वीडियोज़ की लिंक कॉपी करनी होती है। लेकिन यदि आप लोग एक Playlist क्रिएट कर लेते हैं तो उस Playlist में आप जितने चाहे उतने वीडियो ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो अब आपको उस Playlist की लिंक ही कॉपी करनी है और अपने डिस्क्रिप्शन पर पेस्ट करना है। जैसे कि आप मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर जाएंगे तो वहाँ उस लिंक पर क्लिक करेंगे, केवल एक लिंक दी हुई है, ठीक है ना, और उस एक लिंक पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही आपको दस और वीडियो ओपन हो जाएंगे। तो क्या फ़ायदा हुआ कि मैंने केवल एक लिंक से अपने दस के दस वीडियो शेयर कर दिए, यानी कि अब आप मुझे हर वीडियो की लिंक कॉपी करके और डिस्क्रिप्शन पर पेस्ट नहीं करनी है। मैं केवल एक लिंक कॉपी करूंगा और उसी लिंक को मैं किसी को भी शेयर भी कर सकता हूं, ठीक है ना। अब देखिए, यदि कोई Playlist आपकी सर्च में आती है तो यानी कि केवल एक वीडियो आपका सर्च में नहीं आ रहा, Playlist में जितने वीडियो आपने ऐड किए हैं वो सभी के सभी सर्च में आ रहे हैं। तो बहुत बड़ा बेनिफिट एक तो ये है। और दूसरा बेनिफिट, यदि यूट्यूब आपकी Playlist को सजेस्ट करने लग गया दूसरों को, तो मान चलिए कि वो एक वीडियो को सजेस्ट नहीं कर रहा है, वो जितने वीडियो आपने लिंक किए हैं, ऐड किए हैं अपने Playlist पर, तो उतने वीडियो को वो सजेस्ट कर रहा है। तो देखिए, एक बार में कई सारे वीडियो आपके प्रमोट हो रहे हैं, ठीक है ना। और आपको डिस्क्रिप्शन पर भी बहुत सारी लिंक्स डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, केवल आपने एक लिंक डाली, ठीक है ना। और आप हालांकि अपने हिसाब से Playlist बना सकते हैं कि एक Playlist में आपको पांच वीडियो रखना है, फिर दूसरे Playlist में भी आपको पांच अच्छे वीडियो रखना है, और तीसरा Playlist आप बनाना चाहते हैं तो उस पर भी आपको दस बारह वीडियो रखना है। तो मतलब आप एक Playlist में आप अपनी इच्छा अनुसार जितने चाहो उतने वीडियो रख सकते हैं। तो देखिए, यदि आप Playlist क्रिएट करना सीख जाते हैं तो अब आपको हर वीडियो की अलग से Playlist क्रिएट नहीं करनी है। और हाँ दोस्तों, हर वीडियो में Playlist क्रिएट की भी नहीं जाती है। Playlist का वीडियो से कोई संबंध नहीं होता है कि आप हर वीडियो की एक, एक अलग से Playlist क्रिएट करें, ऐसा नहीं होता है। आपको Playlist अलग से क्रिएट करना होता है और उस Playlist में आप जितने चाहो उतने वीडियो ऐड कर सकते हैं। तो Friends, यदि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो वीडियो को लाइक करें एंड इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करें। और यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।